दोस्तो Redmi ने आज Redmi 8A लॉंच कर दिया है, बहुत ही कम प्राइस में अच्छे अस्पेक्स के साथ, इसमें आपको 5000 एमेज की बैटरी, टाइप C, फास्ट चार्जिंग, रियर कैमरे में Sony IMX 363 का सेंसर मिल जाता है, वो भी 7000 से कम के प्राइस में, लगभक सेम प्राइस और अ देखेंगे किसे में हमें ज्यादा फीचर मिल रहा है, और कौन सा फोन हमें खरीदना चाहिए, तो चलिए वीडियो स्टार्ट कर, सबसे पहले हम दोनों फोन के डिस्पले को देख लेते हैं, तो Redmi 8A में आपको 6.2 इंच का HD पलस IPS डिस्पले, डर्ट नोच के साथ मिल जात है, इसमें आपको Gorilla Glass 5 का प्रोटेक्शन भी दिया गया है, वहीं इंफिनिक्स हाउटेट में आको 6.5 इंच का HD पलस IPS डिस्पले, मिली डर्ट नोच के साथ मिल जाता है, 720 x 1600 पिक्सल का स्क्रीन रेजुलेशन मिलता है, 90.3% स्क्रीन टो बोडी रसियो मिल जाता है, प्रोटेसर की तो Redmi 8A में आपको Snapdragon 439 जिपसेट मिल जाएका, ए 1.95 GHz प्रोटेसर की तो Redmi 8A में आपको अचने डर्ट रेगन 439 जिपसेट मिल जाता है, वहीं इंफिनिक्स हाउटेट में वीडिया टेखिलियों P22 का जिपसेट दिया गया है, ए 2.0 GHz प्रोटेसर की तो रे एक ही जैसा है, डे टू डे उसेज में कोई अंतर नहीं आएगा, अब बात करें डिजाइन और व्यूल्ड क्वालिटी की, तो दोनों ही फोन में आपको Polycarbonate प्लाचिक बड़ी मिल जाएगा, रेड्मी 8A के बैक में आपको Aura Wave Grip डिजाइन मिल जाएगा, और ये तीन कलर में अविलेबल है, संसेट रेड, ओसीन बुलू और मीड नाइट बलाइक, वहीं इन्फनिक्स हाट एट ग्रेडियन कलर के साथ आता है, सेयान और कोस्मिक परफल, दोनों ही फोन अस्प्लैस प्रूफ है, अब दोनों फोन के कैमरे की बात करें, तो रेड्मी 8A के रियर मे अपको सिंगल कैमरे मिलता है, जो की 12 मेड पिक्सल का है 1.8 अपरचर के साथ, इसने सोनी IMX363 का सेंसर दिया गया है, तो कैमरे क्वालिटी आपको सही मिल जाएगा, फ्रॉंट में आपको 8 मेड पिक्सल का सिर्फी कैमरे मिल जाता है, 2.0 अपरचर के साथ, वहीं इन्फनि और तिसरा 2 मेड पिक्सल का लो लाइट के लिए, फ्रॉंट में आपको 8 मेड पिक्सल का सिर्फी कैमरे मिल जाता है, 1.8 अपरचर के साथ, तो कैमरे में इन्फनिक्स होटेट थोड़ा आगे निकल जाता है, अब बाद क्रिया स्टोरेज की तो Redmi 8A में आपको 2 स्टोरेज मिलेगा, एक 2GB RAM 32GB स्टोरेज, दूसरा 3GB RAM 32GB स्टोरेज, वहीं इन्फनिक्स होटेट में आपको एक ही वेरियेंट देखने को मिलता है, 4GB RAM 64GB स्टोरेज, अब बात करें बैटरी की तो दोनों ही फोन में आपको 5000 इमेंज का बिक बैटरी मिल जाता है, रेड्मी 8A में आप आपको टाइप सी 18W Fast Charging का सपोर्ट दिया गया है, पर इन्बॉक्स में आपको 10W का ही चार्जर मिलेगा, वहीं इन्फनिक्स होटेट में आपको 10W चार्ज का ही सपोर्ट, सोफ्ट्वेयर की बात करें तो रेड्मी 8A में आपको EMIUI 10 मिलता है, जो कि Android 9 Pie पे बेस्ट है, व खेस अंलोक का सपोर्ट दिया गया है, वहीं इन्फनिक्स होटेट में फिंगर प्रिंट और खेस अंलोक का सपोर्ट मिल जाता है, दोनों ही फोन में डिवल 4G होल्ट का सपोर्ट मिल जाएगा, दोनों ही फोन में लोवर सेटिंग में परवजी खेल पाएंगे, अब बात क प्राइस के मामले में इंप्रिक्स होटेट काफी आगे निकल जाता है दोस्तों यह था दुना फोन का कंपरीजन अब बात करें कौन सा फोन खरीदना चाहिए तो अगर आपको टाइप से 18 बाट फार्स चार्जिंग का सपोर्ट रेडमी का ब्रांट और स्नैप ड्रेगन का चाहिए तो रेडमी एटे आप खरीद सकते हैं पर अगर आपको ट्रीपल रियर कैमरा ज्यादा रैम और स्टोरेज विग डिस्पले और फिंगर प्रिंट अनलोग चाहिए तो इन्फिनिक्स होटेट आपके लिए बेडर चोईस होगा आई होप वीडियो आपको पसंद आ हूआ हूआ हूआ